आपने फिल्म चुप चुप के तो देखी ही होगी जिसमें अभिनेटा राचपाल यादव एक परिवार के लोगों की संख्या देखते हुए कहते हैं कि इसे घर क्यों कहते हैं, जिला गोशित क्यों नहीं कर देते हैं। भले ही उन्होंने ये बात मजाक में की हो लेकिन कुछ इसी तरह का परिवार अजमेर के एक गाउं में मौचूद है। इस परिवार में 10 नहीं, 20 नहीं, 50 नहीं बलकि 185 लोग एक साथ रहते हैं। जिया, सोचकर आप अचंभे में पढ़ गए होंगे, लेकिन ये सच है, गाउं का नाम रामसर है, जिसमें पांच पीडियां, एक साथ रहती हैं। यहां एक साथ तेरह चूलों पर एक समय में 25 कुलो आटे की रोटियां बनाए जाती हैं। पूरे परिवार के पास 600 बीगा जमीन है। अजमेर जिले के रामसर में रहने वाला ये परिवार माली समाच से बिलॉंग करता है। ये परिवार आज से नहीं पीडियों से एक साथ रहता हुआ आया है। इनके घर में जो रसोई है वो एक बड़े हॉल की तरह है। जिसमें खाना बनाने के लिए 13 चूले लगाये हुए हैं। इस परिवार में छोटे बच्चों से लेकर बुजर्ग तक लड़कियों से लेकर औरते तक एक साथ रहती हैं। घर परिवार में कुल 25 पुरुष, 55 महिलाएं और 75 बच्चे हैं। इस परिवार में कुल 125 वोटर्स हैं जिसके कारण ये परिवार सरपंच के चुनाओं के दौरान काफी अहम हो जाता है। किसी भी चुनाओं में इस परिवार को काफी तवज्जो दी जाती है। परिवार के मुखिया मोहनलाल माली बताते हैं कि परिवार के लोगों का सर्च महीने का लगभग 12 लाग के आसपास होता है परिवार में खेती बाड़ी को लेकर भी काम बाटा जाता है सभी अपने काम को बखू भी करते हैं खेती बाड़ी के साथ पशुपालन का काम भी किया जाता है परिवार में सुबह घर की महलाएं चार बजे उठ जाती हैं कुछ महिलाएं रसोई में काम करती हैं तो कुछ महिलाएं खेती बारी का काम करती हैं वीडियो डेस्क एंबिटी ऑनलाइन